हेलो प्यारे बच्चों, I hope you are doing well. यार बहुत सारे C U E T P G के काफ़ी सारे बच्चे हैं जो कि डिमांड कर रहे हैं कि भैया हमारा रिजल्ट कब आएगा, आंसर की आए हुए काफ़ी सारे दिन हो चुके हैं। जैसा कि आप देख सकते हो आंसर की की जो लास्ट डेट थी सबमिट करने की फ़ीस वगैरह वो अठारह थी, अठारह तारीख थी। अब भैया हमारा जो रिजल्ट है वो कब आने वाला है और आगे का जो एडमिशन का क्या प्रोसेस रहने वाला है। एंड यार बहुत सारे बच्चों को कॉलेजों के रिगार्डिंग भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है कि भैया कैसे एडमिशन लेना है, क्या करना है, क्या नहीं करना। तो यार हमारा जो है mission C U E T admission guidance program running में है, तो आप उसमें इनरोल कर सकते हो। इंडिया का best C U E T guidance plan counselling platform चल रहा है अभी, by provided supported by engineering वाला काउंसलिंग सर्विसेज। उसका जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। अब अपन आज यार देखने वाले हैं कि भैया आपका जो रिजल्ट है वो कब आने वाला है। तो यार आप मान के चलो कि बाईस को जो है शाम को पाँच बजे के आसपास आपका रिजल्ट आ जाएगा, बाईस को, ठीक है। बाईस का मतलब होता है बाईस तारीख को शाम को जस्ट लाइक पाँच बजे के आसपास, या फिर आप तेईस मैक्सिमम मान के चलो, तेईस तारीख को जो है आपका रिजल्ट आ जाएगा। अब आपका एडमिशन का क्या प्रोसेस रहने वाला है। सो यार जितने भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज है उसकी जो लिस्ट है आपके सामने है, देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर मैं आपको लिस्ट शो कर रहा हूँ। इतनी सारी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज है जो कि सी यू ई टी के थ्रू आपका जो एडमिशन है वो ले रही है। ओके, इसके अंदर जो टोटली अगर अपन बात करें यार कॉलेजों की तो फोर्टी टू हो गई है, ठीक है। यहाँ पे जस्ट मेरे को फोर्टी टू शो कर रही है। इसके साथ काफ़ी सारे ऐसे कॉलेज है जो कि बाद में भी ऐड हुए हैं, जैसे ये काफ़ी अच्छे अच्छे colleges है, जैसे Sardar Patel University of Police Security and Criminal Justice, this is an very good university. Okay, so अब आपको क्या करना पड़ेगा यार एडमिशन के लिए, भैया हम क्या करें, राइट। सो यार देखो आपको ये सारा सीन होने वाला है। जैसे ही आपका स्कोर कार्ड रिलीज होता है, आपके जो है एक तो आपके रियल परसेंटाइल जो कि आपके मार्क्स आ रहे हैं वो रिलीज किए जाएंगे, दूसरा एक होगा आपका नॉर्मलाइज स्कोर, ठीक है। नॉर्मलाइज स्कोर का मतलब ये होता है कि जैसे आपके जो बहुत सारे सब्जेक्ट थे, बहुत सारे टफ थे, बहुत सारे इजी थे, तो उसके बेसिस पे आपके स्कोर को जो है जस्ट लाइक डिस डिसमेंटल कर दिया जाएगा। जैसे आपके अगर रियल के अंदर मान लो अस्सी परसेंटाइल आ रहा है तो आपको नॉर्मलाइज के अंदर उसका पच्चीस परसेंटाइल, तीस परसेंटाइल, साठ परसेंटाइल, ओके। अगर आपके पूरे सौ में से सौ आ रहे हैं तो आपके सौ परसेंटाइल, आपका जो नॉर्मलाइज जो स्कोर होगा उसके बेसिस पे जो है आपको एडमिशन दिया जाएगा। अब भैया एडमिशन कैसे मिलेगा, तो यार सबसे बेस्ट ऑप्शन आपके लिए C U E T counselling का है, तो आप उसमें एनरोल कर सकते हो। लेकिन मैं आपको नॉर्मली अगर बताऊं, जैसे कोई सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, अगर अपन यहाँ पे देखें सेंट्रल यूनिवर्सिटी का प्रोसेस, तो क्या सारा सीन होने वाला है। तो यार बहुत सारे कॉलेजों ने जो है just like C U E T P G के रिगार्डिंग भी इंफॉर्मेशन डाल दी है रिगार्डिंग the admission process. जैसे मान लो ये कोई सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू, ठीक है, फॉर एग्जांपल के लिए बात करते हैं, या फिर आप सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा ले लो। जैसे हरियाणा के अंदर या राजस्थान के अंदर कोई भी कोर्स है, जैसे एम एस सी केमिस्ट्री है या फिर एम एस सी मैथमेटिक्स है, तो उसके अंदर जैसे आपको जो वहाँ पे जो डोमेन मांगा गया है एम एस सी मैथमेटिक्स में, वो मान लो आपका पी सी एम है, ठीक है, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स।
तो आपको जो डोमेन रिक्वायर्ड होते हैं वहाँ पे तो सिर्फ पी सी एम मांगा जाता है। ओके, अब बहुत सारे कॉलेजों में क्या होता है ना, वहाँ पे जस्ट लाइक जो जनरल टेस्ट होता है, मान लो इंग्लिश का आपने टेस्ट दिया तो वहाँ पे जो रिक्वायरमेंट होती है वो ओनली फॉर थर्टी परसेंटाइल की होती है। अब आप अगर इंग्लिश के अंदर अगर सौ परसेंटाइल भी आ रहा है तो उसका कोई मतलब नहीं है, राइट। अब यार वहाँ पे ना कुछ कुछ ऐसे डोमेन होते हैं कि आपको जस्ट लाइक सब कुछ स्पेसिफिकेशन की ज़रूरत नहीं है। मान लो वहाँ पे आपको दो डोमेन दिए गए हैं कि आप जस्ट आपको यहाँ पे मैथ डालना है, उसके बाद इकोनॉमिक्स भी आप डाल सकते हैं, साइंस भी आप डाल सकते हैं, फिजिक्स भी आप डाल सकते हैं। मान लो आपके इकोनॉमिक्स में मार्क्स ज़्यादा है, फिजिक्स में कम है, तो आप इकोनॉमिक्स डाल दो, तो उससे जो आपकी जो परसेंटाइल है वो बूस्ट हो जाएगी, आपके जो एडमिशन होने के जो चांसेस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएंगे। तो यार एक नीचे व्हाट्सएप ग्रुप दिया गया है C U E T P G admission के रिगार्डिंग, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। C U E T P G के एडमिशन की सारी की सारी इन्फॉर्मेशन जो है मैं आप तक पहुँचाता रहूँगा गाइस, ठीक है। और भी कोई क्वारी हो नीचे कमेंट बॉक्स में बताना। इतने दिन हमारा हेल्पलाइन नंबर रनिंग में थे, due to just like student की हेवी डिमांड के कारण अभी काफ़ी कम रिस्पॉन्डिंग पे है। तो जस्ट जो भी स्टूडेंट हमारा फ़ोन सपोर्ट प्लान या फिर counselling plan, guaranteed admission plan ले रहे हैं, उनके लिए जो है काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। तो आप जस्ट जो भी है आप ले सकते हो अगर आपका इंटरेस्ट हो, अगर आप रियल के अंदर सीरियस हो to getting the admission in central university colleges. Okay guys, thank you, thank you so much. खूब पढ़ते रहो, छोटों से प्यार करो, बड़ों का सम्मान करो। धन्यवाद।